हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स हाँ आज के सुडियो में हम हिस्टेरिसिस कर्व या बी एच कर्व क्या होता है बी एच कर्व की वर्किंग क्या होती है बी एच कर्व को यूज क्यों किया जाता है या इसके एप्लेकिशन क्या होती है आज के स्टेरिसिस कर्व के बारे में सब कुछ काफी आसान तरह से सीखने वाले है तो आप वीडियो को लास तक ज़रूर वाच कीजिए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम यह समझ लेते हैं hysteresis curve या BH curve को use क्यों किया जाता है या इसके applications क्या होती है देखे कोई भी चीज सीखने से पहले हमें पता होना चाहिए उसे कहां पर use किया जाता है तो जो BH curve या hysteresis curve होता है इस curve के जरीये हम पता कर सकते हैं जब भी किसी ferromagnetic material को किसी magnetic field में place किया जाता है तो इस ferromagnetic material में क्या changes आता है या क्यारीवर्तन आता है इसे हम basically hysteresis curve के जरिये पता कर सकते हैं इसका सबसे अच्छा एग्जांपल देखा जाए तो हम hysteresis curve से पता कर सकते हैं कि किसी भी material में या किसी भी transformer में या मोटर में कितने hysteresis losses हो रहे हैं उन losses को find out हम hysteresis curve के जरीये कर सकते हैं किस तरह किया जा सकता है हम वह भी समझ लेते हैं उससे पहले जस्ट हम फैरो मेगनेटिक माटेरियल क्या होता है पहले यह समझ लेते हैं देखिए हमारे पास जो भी मेगनेटिक माटेरियल होते हैं तीन तरह के होते हैं डाइ magnetic material, paramagnetic material और ferromagnetic material जब उस पर magnetic field अप्लाई की जाती है तो यह क्या करते है उसे ripple करते है यह उसे एट्रेक्ट करते है बट इनकी जो density होती है काफी कम होती है एट्रेक्ट जरूर करते है वही जो ferromagnetic material होता है जब उस पर magnetic field अप्लाई की जाती है तो यह से काफी strongly attract करते है इसलिए जो transformer की कोर बनाई जाती है वह हम ferromagnetic material की बनाते है आई होप आपको clear हुआ हो ferromagnetic material क्या होता है चलिए अब यहां से हम समझने की कोशिश करते हैं हमारे पास ferromagnetic material की कोर इस आप इसे transformer की कोर भी समझ सकते है या कोई भी ferromagnetic material है इसके उपर हमने winding कर दी है और यहां से supply apply कर दी है तो इस supply यहां से apply करने पे ferromagnetic material जब बार बार magnetize and demagnetize होगा तो उसमें कितने losses होगे यह हम basically hysteresis curve को समझने की कोशिश करते हैं हमारे पास BH करो में जो B होता है यह हमारे पास सबसकोई ferromagnetic material है उस ferromagnetic material पे जब हम magnetic field apply करते है तो basically उस magnetic में कितना magnet आया है या बना है उसके अंदर यह basically हम B axis पे लेते है या Y axis पे यहां पर हम लेते है that means जब हमने उस पे magnetic field apply किया तो उस material में कितना magnetize हुआ है यह हम basically B Y axis पे लेते है और जो H होता है उसे हम X axis पे लेते है हमने उस material के उपर कितनी magnetic field apply की है यहां से कितनी magnetic field apply की है वो हम basically x-axis पर लेते हैं आप वीडियो को carefully बाच कीज़े कोई पिस्टे miss नहीं होना चाहिए देखिए अब एक कर्व किस तरह बनेगा हम समझ लेते हैं अब यह हमने supply को off रखा है supply को on नहीं किया है उस condition में क्या होगा magnetic field भी zero होगी प्लस इस ferromagnetic material पर जो field apply होगी वह भी zero होगी अब जैसे जैसे हम यहाँ पर magnetic field या electric field अपलाई करते हैं देखिए यहाँ से magnetic field जैसे जैसे apply करते हैं तो जो ferromagnetic material होता है वह भी magnetize होते जाता है तो आप यहाँ पर देख सकते है age हमारा यहाँ पर increase हो रहा है साथी साथ हमारा b b increase हो रहा है जैसे जैसे magnetic field बढ़ती जाएगी वैसे वैसे जो magnet जो material है वह भी magnetize होते जाएगा और एक condition या एक point ऐसा आएगा जिसके बाद जाने के बार हमारे जो ferromagnetic material है या उसमें magnetize होना बंद हो जाएगा अब उसके बाद हम कितनी भी वहाँ पर magnetic field लगा ले age को कितना भी बढ़ा ले अब यह magnetize नहीं होगा इसकी full limit तक यह magnetize हो चुका है तो यह जो point कहलाता है इसे हम saturation point कहते है saturation point पर जाने के बाद हमारा जो material हो magnetize नहीं होता है यह उसकी full limit होती है magnetize होने की अब जैसे जैसे यहां से magnetic field को कम करते जाते हैं यह intensity को कम करते जाते हैं तो जाहिर सी बात है figur जब magnetic field कम होगी तो उसे के साथ साथ जो material है उसका magnetize भी कम होगा उस condition में आप पहले यदि हम saturation point पर dipole को समझे किसी भी material में कई dipole से मिलकर वहोओब बना होता है तो जब saturation point पर हमारा material पहुँच जाएगा तो condition में उसके जितने भी dipole होगे उसका shape इस तरह से होगा देंके सबीकी direction एक तरफ होगी यह पूरी तरह से magnetize हो चुका है अब हम कितना भी magnetic field लगा लें उसमें कोईभी परिवर्तन नहीं होगा अब जिसे जिसे हम magnetic field को कम करता जाते हैं तो material की जो magnetic capacity होती है वो भी कम होते जाती है देखिए यहाँ पे कम होती जाती है अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो magnetic field है यहाँ पर हमारी magnetic field बिल्कुल 0 हो चुकी है बट material में अभी भी magnetize कुछ ना कुछ बचा है material अभी भी magnetize है तो यह जो point कहलाता है basically इसे हम कहते है retention point retention point किसे कहा जाता है वह point जहाँ पर हम magnetic field को कम करते जाते हैं वहाँ पर magnetic field intensity 0 हो जाती है उसके बाद भी material में कितनी magnetic field बची हुई है वो basically retention point पे बताया जाता है यहाँ पर magnetic field हमने 0 कर दी है फिर भी material अभी magnetize है तो जितना magnetize है वो हम retention point कहते है चलिए अब इसे हमें पूरी तरह से material को पूरी तरह से demagnetize करना होगा तो इसके रहे हम क्या करते है जो magnetic field होती है उसे reverse direction में लगाना होगी देखिए हम इस तरह से reverse direction में लगाते है और यहाँ पर जब हम इतनी magnetic field reverse direction में लगाते है तब हम देखते है जो material है पूरी तरह से demagnetize हुआ है तो देखें यहाँ पे इतनी हमने इस्तरा लगा दिया हम यदि इसे reverse direction में magnetize करते हैं तो reverse direction में magnetize करने के बाद यदि हम समझें तो एक point ऐसा आता है जिसके बाद जाने पर यहाँ के बाद जाने के बाद हम वहाँ पर कितनी भी magnetic field reverse direction में लगा ले हमारे material में कोई भी change नहीं होने वाला है इसे ही जो हम कहते हैं उसे हम reverse saturation point कहते है यह हमारा reverse saturation point होता है इस condition में जो dipole की positions होती है वह इस तरह से होती है सब पूरी तरह से demagnetize हो चुके है अब यहाँ पर कितनी भी magnetic field लगा ले यहाँ पर material में कोई भी changes नहीं होने वाला है अब यहाँ हमें उसे field से magnetize करना है तो यहाँ से यहाँ तक लाना होगा देखे यहाँ तक हम इतनी magnetic field को positive direction देखे यहाँ तक ला ले जब हम reverse direction से material को basically देखा जाए तो पूरी तरह से demagnetize कर देते है बट material में जो magnetic field बचती है वो यहाँ पर कहलाती है coercion point इसे हम coursing point भी कह सकते है यह इसका coursing point कहलाता है इस condition में हम समझे तो कुछ जो dipole होते हैं वो अभी भी पूरी तरह से इस तरह इस shape में होते हैं बाकी का change चुका होता है बट इनका change नहीं होता है इसके कारण इस material में कुछ magnetic field बच जाती है तो यह point coursing point कहलाता है यदि हम फिर से magnetize करना है तो इतनी हमें energy basically इतनी magnetic field लगाना होगी तो यहाँ पर आके basically हमारी magnetic field zero होगी तो यह जो point हमें इस्टा लगाते हैं यह basically इसमें losses कहलाते है अब यदि हमें फिर से material को magnetize करना है तो यहाँ से इतना magnetize करते है तो यह जो point कहलाता है यहाँ पर आने के बाद हमारा material पूरी तरह से magnetize हो जाता है जब हमें demagnize करना होता है तो यहाँ पर इतना point फिर material में magnetic field रह जाती है तो यह basically जो BH curve होता है उसमें जो अंदर का यह shape होता है यह losses कहलाता है इससे हम पता कर सकते है किसी भी material में कितने losses हो रहे है So I hope आपको clear हुआ हो basically क्या होता है जब भी हम किसी material को magnetize करते है तो magnetize करने के बाद जब हम demagnetize उसे पूरी तरह से करते है तो कुछ ना कुछ उसमें magnetic field रह जाती है यह basically losses के लाद जब हम उसे पूरी तरह से demagnetize कर देते है फिर से उसमे magnetize करना होता है तो यहाँ पर हम देखते है magnetic field zero हो चुकी बट material में अभी भी negative side में magnetic field intensity बची हुई है तो यह क्या होता है losses होता है basically जो transformer होता है transformer को भी जब हम बार बार magnetize और demagnetize करते है तो इस transformer की जो winding होती है वो गर्म हो जाती है और heat के farm में वहाँ पर काफी energy का west होता है जो कि हम basically यहाँ पर इस B.H. curve के जरीए पता कर सकते है किसी भी ferro magnetic material में कितना losses हो रहा है जब भी हम किसी machine को purchase करते है तो हमें उसका B.H. curve जरूर देखना चाहिए यदि किसी machine का B.H. curve कुछ इस तरह से दिया गया है और दुसरी machine उसका B.H. curve कुछ इस तरह से दिया गया है So I hope आपको clear हुआ हो hysteresis curve क्या होता है BH curve क्या होता है इसे किस तरह बनाये जाता है इसकी क्या applications होती है तो किसी भी BH curve से हम पता कर सकते है Ferromagnetic material में magnetic field लगाने पर उसका behavior क्या है या उसमें कितने losses हो रहे है या हम basically hysteresis curve से non कर सकते है कि उसमें कितना hysteresis losses हो रहा है So I hope आपको clear हुआ हो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो like को बिटन जरूर प्रेस कीजिए So आज के लिए इतना ही